बाराबंकी से सुधीर शर्मा की रिपोर्ट। इंजेक्शन लगाने से हुई महिला की मौत। बाराबंकी स्थानीय कस्बा स्थित देवेश नेत्र केंद्र पर आज दोपहर इस समय सनसनी फैल गई, जब एक महिला को इंजेक्शन देने के कुछ ही देर बाद उसकी मौत हो गई। बताया जाता है जिसके बाद अस्पताल के डॉक्टरों द्वारा आनन फानन में महिला को इलाज के लिए स्थानीय सीएचसी ले जाया गया, जहां पर चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। महिला अपने परिजनों के साथ उक्त निजी अस्पताल में आंखें खुलवाने आई थी। प्राप्त जानकारी के मुताबिक थाना सुबेहा क्षेत्र के कमेला गांव निवासी अंबिका प्रसाद शुक्ला की 50 वर्षीय पत्नी शनिवार को कस्बा स्थित देवेश नेत्र केंद्र पर आंख खुलवाने आई हुई थी, जिसके बाद यहां डॉक्टरों और महिला की आंख में इंजेक्शन लगाया गया, जिसके थोड़ी ही देर बाद अचानक महिला की तबीयत बिगड़ गई। यह देखकर मौजूद डॉक्टरों के हाथ पांव फूल गए। तत्काल महिला को इलाज के लिए स्थानीय सीएचसी ले जाया गया, जहां पर स्वास्थ्य परीक्षण के दौरान डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। मृतक महिला के पुत्र रामकिशन शुक्ला उर्फ अनिल शुक्ला ने बताया कि वह अपनी मां को लेकर आज सुबह 11 बजे देवेश नेत्र केंद्र में आंख खुलवाने के लिए आए थे। शाम तीन बजे डॉक्टरों द्वारा उनकी मां की आंख में इंजेक्शन लगा दिया गया, जिसके थोड़ी ही देर बाद अचानक उनकी तबीयत बिगड़ गई और उन्हें सीएचसी पर लाने पर डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। बताया जाता है कि कथित डॉक्टरों के गलत इलाज से महिला की मौत हो गई, जिसकी चर्चा क्षेत्र में जोरों पर है। जानकारी मिली है कि महिला की मौत के बाद सकते में आए निजी अस्पताल संचालक द्वारा मृतका के परिजनों से सुलह समझौता का प्रयास किया जा रहा है।
हाँ बताइए भैया।
हमारा नाम है राम कृष्ण शुक्ला उर्फ अनिल शुक्ला।
जी।
पिताजी का नाम अंबिका प्रसाद शुक्ला।
जी।
माताजी का नाम सावित्री देवी।
जी।
ग्राम व पोस्ट कमेला हैदरगढ़ थाना सुबेहा।
जी।
माता जी का आँख खुलाने के लिए देवेश नेत्र केंद्र लाए थे ग्यारह बजे।
जी। जी।
तीन बजे उनको इंजेक्शन दिया गया। इंजेक्शन देते ही वो बेहोश हो गई।
हम्म।
उसके बाद तुरंत सरकारी अस्पताल स्वास्थ्य केंद्र हैदरगढ़ लाया गया। कोई मृत डॉक्टर ने मृत घोषित कर दिया उनको।
अब क्या करेंगे इसमें?
अब वो विचार कर रहे हैं क्या करना है।
अच्छा।